हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं आपको ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन बना के जो दिखाने जा रहा हूँ बहुत ही सुंदर बनने वाला है। तो दोस्तों हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो हम नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आइए हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमें हमें कमेंट्स में भी बताएं कि आपको ये डिज़ाइन बनाने का तरीका आपको कैसा लगा। तो आइए हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। ये दोस्तों बैक का पल्ला है, इसमें हम आज आपको डिज़ाइन बनाएंगे और इसके डिज़ाइन बनाने के लिए हमें दो तरह का कपड़ा चाहिए होगा। एक तो हमारा गोल्डन कलर हो गया और दूसरा ये ब्लू कलर का। तो इन दोनों डिजाइन कप, मैचिंग कपड़ों से इन दोनों मैचिंग कपड़ों से हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। ये दोस्तों बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनने वाला है, तो वीडियो को पूरी देखें लास्ट तक। अब इसमें हमें पहले क्या करना है, ब्लाउज बैक के गले का हम कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हमने ये बुकरम ले रखी है और बुकरम ये डबल है और ये ब्रॉड है नौ इंच, इसे हमने फोल्ड कर रखा है। अब इसमें हमें डीप लगा सॉरी हमें ब्रॉडिंग का ये हमें ब्रॉड का निशान लगाना है, तो हम तीन इंच का ब्रॉड का निशान लगाएंगे इस तरह से। और हमें यहाँ से एक इंच ऊपर लगाना है निशान नीचे बुकरम से। अब इसमें हम पहले नीचे गले की ड्राइंग करेंगे, तो हमें यहाँ से स्ट्रेट रखना है इस तरह से। और उसके बाद में हमें इतना स्ट्रेट और कर देना एक निशान। ये दोस्तों जितना ब्रॉडिंग यहाँ की है इतनी ही ब्रॉडिंग यहाँ की आनी चाहिए, तो दोनों ब्रॉड एक बराबर होने चाहिए। अब इसके बाद में हम गले को यहाँ से एक शेप और देंगे इस तरह से। ये शेप देने के बाद में हम निशान को थोड़ा सा डीप ब्रॉडिंग की तरफ ज़्यादा ले जाएंगे नीचे का। अब यहाँ से हमें इस तरह से निशान लगाना है। अब निशान लगाने के बाद में ये गला डीप है साढ़े आठ इंच, तो हम नौ इंच का निशान लगाएंगे। यहाँ से हमें जो गले का डीपनेस होगी यहाँ से नापनी है, साढ़े आठ है तो हम नौ इंच पे इस तरह से यहाँ पे निशान लगा देंगे। अब इसे हमें कटिंग कर देना है। तो हम पहले नीचे वाले निशान से इस तरह से कटिंग करेंगे।
और इसके बाद में हमें एक पैटर्न ये वाला भी कट करना है और दूसरा पैटर्न हमें इस तरह से कटिंग करना है। इस पैटर्न की हमें शेप देखनी है कि हमारी बिल्कुल गोलाई से शेप आनी चाहिए। अभी हम इस बुकरम को फेंकेंगे नहीं, इससे भी हमें निशान लगा के डोरियां सेट करनी है, इसे हमें रख लेना है। अब इसका जो एक्स्ट्रा दबाव है उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो गले की शेप कुछ इस तरह से आएगी। अभी हमें कपड़ा, ये गला हमें कपड़े में जमा के इसे हमें पलट देना, जैसे हम नॉर्मल गले को जमा के पलटते हैं उस तरह से हमें पलट देना है। और ये पेच किस किस कलर में बनाना है वो हम बना के बताएंगे। पहले हम गले को पलट लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमें कपड़े को कटिंग कर लेना है। ये बुकरम जो हमारे गले की कटिंग है, इस गले से एक्स्ट्रा कटिंग कर लेना है। लेकिन दोस्तों हम इसे गले को इस कपड़े में जमाएंगे नहीं बिल्कुल भी। अभी अभी हम किस तरह से इसमें गला बनाएंगे, हम इसे पहले इस तरह से नीचे रखेंगे और इसके बाद में जो हमारे ब्लाउज का ये सीधा कपड़ा है नीचे की तरफ रखेंगे और ये जो उल्टा कपड़ा है ऊपर की तरफ रखेंगे इस तरह से। और ये हमें ब्रॉडिंग बराबर देख लेना है, दोनों तरफ बराबर आना चाहिए। तो इस तरह से हमें कपड़े को पकड़ना है दोनों को मिला के। और मिलाने के बाद में हम क्या करेंगे, ये जो हमारा गला है इस तरह से जो ब्रॉडिंग का निशान लगा हुआ कुटका, हम वहाँ से बुकरम को लगाएंगे। और इसमें जितनी हमें पाइपिंग निकालना है उतनी चौड़ाई में सिलाई लगाते हुए इसे हमें अटैच करना है। हम यहाँ से बीस सेंटर इसका बराबर देखना है कि कम ज़्यादा ना होने पाए। ये बीस सेंटर आ रहा है तो यहाँ से हमें मिला लेना है। हमें यहाँ से सुई नीचे करके इस तरह से घुमाना है और ये हम यहाँ से ब्रॉडिंग पे गले को रखेंगे बराबर से और सिलाई लगाते हुए हमें ब्रॉडिंग का ध्यान रखना है कि कम ज़्यादा ना होने पाए। अब इसका एक्स्ट्रा मार्जिन हमें कट कर देना है, थोड़ा सा दबाव लेते हुए।
और यहाँ हमें इस तरह से कट लगा देना है तीनों कोनों पे। और कट लगाने के बाद में हम इस कपड़े को जो पाइपिंग का है हमारा अंदर की तरफ फोल्ड करके इस तरह से हमें पाइपिंग निकालनी है। ये बिल्कुल पाइपिंग के किनारे से हमें सिलाई लगाते हुए इससे पहले पाइपिंग निकाल लेनी है। आप इस तरह से नाखून से पहले इसे साफ भी कर सकते हैं, तो इससे क्या है कि पाइपिंग बिल्कुल जड़ से मुड़ जाती है। इस कपड़े को हम इस तरह से पलट देंगे और पलटने के बाद में हमें एक बराबर पाइपिंग निकाल देनी है इसमें पूरे में। जब नीचे से पाइपिंग का कपड़ा इस तरह से अगर कम ज़्यादा होता है तो इस तरह से हमें खींच के बराबर कर लेना है। और इसमें दोस्तों हम पाइपिंग और भी तरीके से निकाल सकते हैं, डोरी वाली पाइपिंग बना के भी निकाल सकते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं निकालनी आती तो डोरी वाली पाइपिंग बना के वो भी लगा सकते हैं। डोरी वाली पाइपिंग बनाने का हमने वीडियो पहले ही बना के डाल रखा है, तो आप उसमें देख सकते हैं। तकरीबन वीडियो में जो डोरी वाली पाइपिंग लगी होगी तो सब में वीडियो में तकरीबन हमने बताया हुआ है कि पाइपिंग किस तरह से बनानी है हमें। तो इस तरह से हमें पाइपिंग पूरे में निकाल लेना है। तो हमने इस तरह से पाइपिंग निकाल लिया है। और पाइपिंग निकालने के बाद में हमें ये जो हमारा कपड़ा है तो इसे हमें क्या करना है कि हम ये कपड़े को इस तरह से बुकरम के ऊपर फोल्ड कर देंगे। और फोल्ड करने के बाद में हमें इसे एक्स्ट्रा मार्जिन हमें कट करके निकाल देना है। तो हम पहले इसे फोल्ड कर लेते हैं इस तरह से। ये हमने सिलाई लगा लिया है, अब इसे हमें कट कर देना है।
तो हमारा गला इस तरह से फिनिशिंग हो जाएगी, बुकरम भी ढक जाएगी। अब इसके हम आगे डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये हमारा गोल वाला जो पैटर्न है इसे हमें ब्लाउज के सेम कपड़े में जमाना है इस तरह से। और हम नीचे इसमें दबाव भी रखेंगे आधा आधा इंच का। और इस कपड़े को हम इस तरह से डबल फोल्ड करके, ये दोस्तों इसमें हम पहले पाइपिंग निकाल लेते हैं ऊपर। हम इस तरह से कपड़े को कट करके निकाल देंगे और इस तरह से हमें कपड़े को रखना है। लेकिन दोस्तों ये कपड़ा हमें ध्यान रखना है कि ये जो हमारा सीधा है ना शाइनिंग वाला, तो हम नीचे की तरफ रखेंगे और ये जो उल्टा कपड़ा ऊपर की तरफ रखेंगे। अब इसमें हम इस तरह से पैटर्न को रखेंगे। ये नीले कपड़े से पाइपिंग लगानी है, तो इस कपड़े को भी हम इस तरह से रखेंगे और इस तरह से ये हमें दबाव रखते हुए देखना है कि हमारा नीचे भी दबाव आना चाहिए। इस तरह से हम जो गुलाई है इसमें पाइपिंग निकाल देंगे और इसका एक्स्ट्रा मार्जिन हमें कट कर देना है। तो इस तरह से हमारी पाइपिंग निकल जाएगी इसमें और ये नीचे के जो बुकरम है वो भी ढक जाएगी। तो इस तरह से हमें पाइपिंग निकाल लेना है इसकी। हम पाइपिंग के बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगाएंगे। तो हमने इस तरह से पाइपिंग निकाल लिया है और इधर भी हमारा कपड़ा फिनिशिंग से लग गया है। तो जो सिलाई लगी हुई है हमें वहाँ से आधा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है इस तरह से। अब हम इसे क्या करेंगे, हटा के रखेंगे और ये जो हमारा दूसरा पैटर्न है इसे हमें नीले वाले कपड़े में जमा लेना है। इस तरह से हम ये कपड़े को नीचे रखेंगे और ये पैटर्न को इस तरह से रखेंगे और इसमें हमें पाइपिंग लगानी है। यहाँ पे अंदर की साइड हमें पाइपिंग भी लगानी है। हम यहाँ पे इसे जमा लेते हैं पहले इस तरह से एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए इसे हमें कट कर लेना कपड़े को।
और इसमें भी हम पहले पाइपिंग निकाल लेंगे। तो हमें इस तरह से पहले नीचे जो पाइपिंग वाला कपड़ा है वो रखना है और उसके बाद में हम ये जो जिसमें हमें पैच जमाना है वो कपड़े को रखेंगे इस तरह से। और ये जो पैटर्न है हमें हमारा इस तरह से रखेंगे। और रखने के बाद में हमें जितनी पाइपिंग की चौड़ाई पे सिलाई लगानी है उस सिलाई लगा के हमें इसे अटैच करना है। और नीचे ध्यान रखना है कि कपड़ा कम ना पड़ने पाए। तो हमने पाइपिंग निकालने के लिए सिलाई लगा दिया है। अभी एक्स्ट्रा मार्जिन हमें कट कर देना है इस तरह से। और यहाँ पे भी हमें एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है आधा आधा इंच। अब इसे हमें इस तरह से पलटना है और इसमें हमें यहाँ पे नाखून से इसे हम फिनिश कर लेंगे। और फिनिश करने के बाद में हमें इसमें भी पाइपिंग निकाल लेना है इस तरह से। और इस कपड़े को हम नीचे वाले को खींच के रखेंगे थोड़ा सा। इस तरह से हमें पाइपिंग निकाल देना है। अभी हमें सिलाई लगानी है बुकरम के बिल्कुल किनारे किनारे से। अब यहाँ पे भी हमें आधा इंच का दबाव रख के इस तरह से कटिंग कर देना है। तो हमारा पेंच तैयार हो चुका है। अब इस पेंच में हमें इस पेंच को अटैच करना है। तो यहाँ से हमें इस तरह से बीच सेंटर में रखेंगे इसे और पाइपिंग के किनारे किनारे से सिलाई लगा के इसे हमें अटैच कर देंगे। हमें बीच सेंटर का बहुत ध्यान रखना है
कि दोनों तरफ बराबर आना चाहिए, इस साइड पे भी और उस साइड पे भी। तो ये जो हमारी सिलाई की गोलाई घूमी हुई है, जो जहाँ से नोक यहाँ तक हमें देखना है कि इसके बराबर से आ रही है इस तरह से। तो
तो
हमने पेच को इस तरह से अटैच कर दिया है।
अब हमें गोल्डन कपड़े में पहले पट्टी बना लेनी है, कुछ थोड़ी सी चौड़ी पट्टी बनाएंगे एक पैर की, इतना हम ये और ये में बना सकते हैं, ये आप स्ट्रेट भी बना सकते हैं, जो एक स्ट्रेट कपड़ा होता है इस तरह से, इसमें भी हम बना लेंगे। इस तरह से हम आधा इंच पे सिलाई लगाएंगे तो थोड़ा सा पट्टी कम हो जाती है हमारी वैसे भी। अभी पट्टी पे हमने सिलाई लगा ली है, इसका एक्स्ट्रा मार्जिन कट करके निकाल देना है और इस पट्टी को हम पलट लेंगे। तो इस तरह से हमें पट्टी पलट लेनी है। ये पट्टी हमें सेट पैटर्न में करनी है पहले। ये जो पैटर्न है इसमें हम सेट करेंगे। तो हमें देखना है कि बुकरम हमारी कहाँ तक है। तो यहाँ हमें पहले निशान इस तरह से लगा लेना है दोनों तरफ इस तरह से, और यहाँ पे हमें लुप्पी इस तरह से सेट करना है। हम पहले थोड़ा सा एक लुप्पी के बराबर गैपिंग इसमें देंगे, फिर इसके बाद में लुप्पी को सेट करेंगे। उसके बाद में हमें फिर इसी तरह से बीच में गैपिंग देनी है। इसी तरह से फिर हम बीच में गैपिंग देंगे। इसी तरह से हमें सारे में सेट कर लेना है लुप्पी को। तो इस तरह से हमने ये लुप्पियाँ सेट कर ली है। अब इसमें हम एक डोरी बनाएंगे। अभी हम और एक कपड़ा इस तरह से लेंगे जो हमारा खिंचाव हो जिसमें तिरछे कपड़े में। अब इसमें हमें डोरी पलटनी है, तो हम इसका पहले थोड़ा सा ऊपर का जो मुंह है चौड़ा रखेंगे। उसके बाद में जो हमें लेना है सिलाई एक बराबर दबाव लेते हुए, जितना हम डोरी पलटने के लिए दबाव लेते हैं उस हिसाब से हमें दबाव लेना है। इसका हम इस तरह से कपड़े को कट कर लेना है।
और ये जहाँ से हम डोरी को पलटेंगे वहाँ पे हमें इस तरह से कपड़े को पतला सा कर देना है नोक की तरह। और इसी तरह से हमें डोरी एक और बना लेनी है पहले। तो दोस्तों डोरी बनाने का और पलटने की हमने वीडियो पहले ही बना के डाल रखी है, तो आप उसे देख सकते हैं कि किस तरह से हमें डोरी बनानी है, पतली से पतली डोरी और डिज़ाइन की भी, डबल कलर की डोरी का भी हमने डाल रखा है और सिंगल कलर का भी, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इसलिए हम डोरी आपको बनाना नहीं दिखा रहे हैं। तो हमने डोरी बना लिया है। अब इसमें डोरी को हमें क्या करना है, इसके अंदर से लुप्पी के इस तरह से निकाल लेना है। इस तरह से हमें लुप्पी के अंदर से डोरी डाल देनी है और डालने के बाद में हम पहले डोरी को एक तरफ सेट कर देंगे। इस तरह से हमने एक तरफ डोरी को सेट कर दिया है। अब इस डोरी को हमें थोड़ी सी हल्की सी खींच लेनी है कि लूज ना रहे, इस तरह से।
और खींचने के बाद में हमें क्या करना है, इसे भी हम इस साइड से भी डोरी को सेट कर देंगे।
अब जो हमारी डोरी बची हुई है इसे हमें इस तरह से चार भाग में कट कर लेना है। और कट करने के बाद में हमारा जो गले का पैटर्न बचा हुआ था उसे हमें पेपर में इस तरह से रखेंगे और इसे हम पहले इस तरह से निशान उठा लेना है।
तो हमने निशान उठा लिया है और इसे हम एक लुपी हम पहले यहाँ पे डोरी सेट करेंगे।
और दूसरी को इस तरह से सेट करेंगे। और यहाँ पे भी हमें अंदर इस तरह से सेट करना है सही से, इसकी गैपिंग बराबर देख के। दूसरी को भी हम इस तरह से सेट करेंगे। अब इधर भी हमें गैपिंग बराबर देखनी है। गैपिंग बराबर देख के हमें इन्हें लुप्पियों को, डोरियों को सेट कर देना इस तरह से। अब इस तरह से हमें इसका एक्स्ट्रा मार्जिन कट कर देना है।
अभी हम पैटर्न को पहले यहाँ से इस तरह से सेट कर लेंगे। ये जो हमने निशान लगाया पेन से, उस निशान पे हमें पैटर्न को सेट करना है इस तरह से। ये लुप्पियों के पास में हमें सिलाई पक्की लगा देनी है कि लुप्पी हमारी खुल के ना निकलने पाए। तो इस तरह से हमने ये लुप्पियों को सेट कर दिया है पैटर्न के साथ पे। अब इसे हम गले में अटैच करेंगे। तो हमें इस तरह से पैटर्न को तैयार कर लेना है। अब पैटर्न तैयार करने के बाद में ये जो हमारा ब्लाउज का पल्ला है इसे हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ से हम इसे इस तरह से देखेंगे कि हमारी सिलाई बराबर आनी चाहिए इसमें। और इस तरह से रख के देखने के बाद में हमें इन्हें अटैच कर देना है। अब यहाँ पे भी हमें सिलाई पक्की लगा देनी है ताकि ये डोरी जो हमारी है वो निकलने ना पाए। और ये दबाव को हम इस तरह से बराबर देते हुए हमें अटैच कर देना है पैटर्न को। तो इस तरह से गले को बना लेना है। तो इस तरह से हम पेंच को अटैच कर लेंगे। और अब इसके नीचे का जो ये पेपर हमने लगाया है इसे खोल के निकाल देना है, सॉरी फाड़ के हम इस तरह से निकाल देंगे।
तो हमारा गला इस तरह से बनके तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे हमें एक पेंच लगा देना है। तो हमने यहाँ पे पेंच लगा दिया है। अब ये गला होता है हमारा तैयार। तो दोस्तों अगर ये आपको डिज़ाइन बनाने का तरीका आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो हम नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों हमें कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताएं कि आपको ये डिज़ाइन बनाने का तरीका कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं हम कुछ नया लेके, तब तक के लिए thank you for watching.